हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे YouTube channel commerce वाले में। और आज इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, income tax on income from YouTube. अगर आप YouTube पे वीडियोस बनाते हैं और उस पर इनकम आपको आ रही है तो उसका Income Tax का ट्रीटमेंट क्या होगा, इस वीडियो में डिटेल में आपसे डिस्कस करने वाला हूं। तो Income Tax से रिलेटेड आपकी सारी क्वेरीज यहाँ पे सॉल्व होने वाली हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप टैक्स से अपडेटेड रह सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली अगर taxability of income earn from YouTube की बात करें तो as per income tax law अगर कोई भी इनकम रिसीव होती है इंडिया में तो वो इंडिया में जो है टैक्सेबल होती है। तो बेसिकली आपको उस पर टैक्स पे करना पड़ेगा। अगर आपका जो, अ, बेसिक एग्जम्पशन लिमिट जो है अगर आप वो क्रॉस करते हैं तो आपको टैक्स जो है वो पे करना पड़ेगा। अभी आपका ट्रीटमेंट क्या रहेगा, आप जो इनकम कमा रहे हैं उसको आप कैसे शो करेंगे आपके आईटीआर में? तो बेसिकली उसको आप इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में शो कर सकते हैं या फिर income from business and profession में शो कर सकते हैं। अभी अदर सोर्स में कब आपको शो करना है, बिजनेस एंड प्रोफेशन में कब आपको शो करना है, ये मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। तो पहला, आपको इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में कब शो करना है। बेसिकली अगर यूट्यूबिंग जो है वो आपका हॉबी है एंड जो इनकम आ रहा है वो इनकम ज़्यादा यूज नहीं है, ज़्यादा अमाउंट नहीं है, तो आप उसको अदर सोर्स में शो कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मिस्टर एक्स है जो एक सैलरीड पर्सन है और वो यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं जिसमें वो अपने नॉलेज या फिर एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, वीडियोस बेसिकली अपलोड करते हैं। और उससे अपलोड करने के बाद उनको फिनेंशियल ईयर 2021 में 1 लाख रुपीज़ उन्होंने अर्न किया हुआ है एंड YouTube वीडियोस बनाने के लिए उन्होंने जो एक्सपेंसेस किया है वो किया है 25,000 रुपीज़। अभी ये जो एक्सपेंसेस है इसमें आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है उसको इंक्लूड नहीं करना है। Capital expenditure in the sense अगर आपने लैपटॉप खरीदा या फिर आपने कैमरा खरीदा तो वो जो एक्सपेंस है वो आपको इसमें इंक्लूड नहीं करना है। बाकी जो एक्सपेंसेस है वो आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं बेसिकली। तो अभी मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि आपने वन, वन लाख रुपीज़ अर्न किया है, लेकिन उसके लिए आपने जो एक्सपेंसेस किया है एक्सक्लूडिंग कैपिटल एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर आपने पच्चीस हजार रुपये एक्सपेंड किया हुआ है। तो उसको लेस करने के बाद आपका जो इनकम होगा, income from other source from YouTube, वो होगा one lakh minus twenty five thousand, that is seventy five thousand. तो बेसिकली जब आप आपका आईटीआर भरेंगे तो आपको इनकम दिखाना होगा इनकम फ्रॉम सैलरी, जो कि आप सैलरी से इनकम कमाते हैं, एंड आप जो यूट्यूब से इनकम कमा रहे हैं नेट इनकम जो है one lakh minus twenty five thousand, seventy five thousand आप आपका इनकम जो है वो शो कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने सैलरी का एग्जांपल लिया है, आपका कोई बिजनेस भी हो सकता है, फॉर, फॉर एग्जांपल आप कोई अदर बिजनेस करते हैं एंड यूट्यूबिंग भी करते हैं, तो जो बिजनेस का इनकम है वो शो करेंगे और यूट्यूब का जो इनकम है वो यहाँ पे शो करेंगे।
I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली कमेंट में आपका रिप्लाई जरूर दूंगा। नेक्स्ट है, आप इसको शो कर सकते हैं income from business and profession. अभी ये कब शो कर सकते हैं आप? बेसिकली यूट्यूबिंग जो है आपका फुल टाइम एक्टिविटी है, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि आपका जो मेन सोर्स ऑफ इनकम है वो यूट्यूबिंग के थ्रू ही आता है, तो आप, आप इस इनकम को जो है बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंडर शो कर सकते हैं। एंड जब आप बिजनेस एंड प्रोफेशन में शो करेंगे तो आप एलिजिबल हो जाएंगे, आप जितने भी एक्सपेंसेस आपने किया हुआ है वो डिडक्ट कर सकते हैं, और इसमें भी आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो छोड़ना है, उसको इंक्लूड नहीं करना है। कैपिटल एक्सपेंडिचर का जो डिप्रिसिएशन होगा उसको आप एज ए एक्सपेंसेस क्लेम कर सकते हैं। ये ऑप्शन अदर सोर्स में नहीं था। बेसिकली अदर सोर्स में आप अगर आप देखेंगे तो वहां पे कैपिटल एक्सपेंडिचर तो आप नहीं ले सकते, उस पर जो डिप्रिसिएशन है वो भी नहीं ले सकते। तो बिजनेस एंड प्रोफेशन जब आप शो करेंगे तो आप सारे एक्सपेंसेस ले सकते हैं एक्सक्लूडिंग कैपिटल एक्सपेंडिचर, और कैपिटल एक्सपेंडिचर का जो डिप्रिसिएशन है वो आप क्लेम कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें अल्टरनेट ऑप्शन क्या है बिजनेस एंड प्रोफेशन में, तो अगर आपको पता होगा तो सेक्शन 44 एडी एक प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का सेक्शन है जिसमें आप एक लमसम अमाउंट में बेसिकली आपका जो टर्नओवर है उसका नेट प्रॉफिट 6% या फिर उससे ज्यादा का रिसिप्ट आप दिखा के आपका रिटर्न जो है वो फाइल कर सकते हैं। अगर आप 6 लाख से कम दिखा रहे हैं, सॉरी 6% से प्रॉफिट अगर आप कम दिखा रहे हैं तो आपको नॉर्मल बेसिकली नॉर्मल रिटर्न करना पड़ेगा, आप 44 एडी ऑप्ट नहीं कर सकते और आपके बुक्स को जो है वो ऑडिट भी कराना पड़ेगा। तो अभी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अल्टरनेट ऑप्शन का, तो आप 44 एडी ऑप्ट कर सकते हैं बेसिकली, और वहां पे आप नेट प्रॉफिट 6% मिनिमम दिखा सकते हैं और आपका रिटर्न जो है वो फाइल कर सकते हैं। ये ऑप्शन दिया गवर्नमेंट ने खुद दिया हुआ है, इस केस में आपको कोई बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने की जरूरत नहीं होती है। अभी नेक्स्ट सवाल आता है कि ये ऑप्शन हम कब तक चूज कर सकते हैं, तो जब तक आपका gross income up to 2 crore है तो आप 44 एडी चूज कर सकते हैं। अगर 2 करोड़ क्रॉस होता है तो आप 44 एडी चूज नहीं कर सकते, आपको आपका बुक्स जो है वो ऑडिट कराना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि अगर आप 44 एडी को ऑप्ट आउट कर देते हैं, बेसिकली आप 44 एडी जो है आपका प्रॉफिट चल रहा था, आपको प्रॉफिट्स हो रहे थे आपका एक्सपेंस माइनस करने के बाद, और आप 44 एडी में आपका इनकम शो कर रहे थे, बट किसी साल ऐसा हुआ कि आपको लॉस हो गया, बेसिकली आपका इनकम कम हुआ बट आपके एक्सपेंसेस ज्यादा हो गए और आपने नॉर्मल रिटर्न फाइल कर दिया, उसके बाद आप नेक्स्ट अगले 5 साल तक 44 एडी जो है वो ऑप्ट नहीं कर पाएंगे। थर्ड पॉइंट क्या है कि अगर आप ऑप्ट करते हैं normal option, that means 44 AD आप ऑप्ट नहीं करते हैं और आपका ग्रॉस रिसिप्ट जो है वो 1 करोड़ से ज्यादा होता है, तो आपका जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है आपको ऑडिट कराना पड़ेगा एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। मैं वापस से रिपीट कर देता हूं, अगर आप 44 एडी आप तभी तक ऑप्ट कर पाएंगे जब तक आपका इनकम अप टू, इनकम मतलब ग्रॉस रिसिप्ट, एक्सपेंस माइनस करने से पहले जो ग्रॉस रिसिप्ट है वो 2 करोड़ तक है तो आप 44 एडी ऑप्ट कर सकते हैं, और net profit up to basic net profit जो है वो मिनिमम आपको 6% शो करना है।
अगर आप 44 एडी से ऑप्ट आउट कर लेते हैं तो नेक्स्ट पाँच साल तक आप 44 एडी वापस से ऑप्ट इन नहीं कर सकते। अगर आप नॉर्मल ऑप्शन ऑप्ट किया है आपने और आपका ग्रॉस रिसिप्ट दो करोड़ से सॉरी वन करोड़ से ज़्यादा है तो आपका बुक्स ऑफ अकाउंट जो है वो ऑडिट कराना पड़ेगा। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं टीडीएस का ट्रीटमेंट। बेसिकली अगर टैक्सेबल है कोई भी इनकम तो उस पर क्या टीडीएस डिडक्ट होता है क्या? तो क्या इस पे जो जो हमको इनकम मिलता है यूट्यूब पे उस पर टीडीएस डिडक्ट होता है क्या? तो बेसिकली जो एडसेंस कॉन्ट्रैक्ट एंटर होता है between Google and creator of जो कंटेंट क्रिएटर्स होते हैं इंडिया के, और वो जो कॉन्ट्रैक्टिंग एंटिटी होती है उसका नाम है Google Asia Pacific PTE limited, जो कि सिंगापुर एंटिटी है। तो बेसिकली मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो एंटिटी है वो आउट ऑफ इंडिया की है और इसका जो एग्रीमेंट है वो अगर आप पढ़ेंगे तो all payments to you from Google is in relation to the services will be treated as inclusive of tax if applicable. ये बेसिकली लाइन जो है वो हमसे रिलेटेड है। अभी ये मैं ज़्यादा आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, मैं डायरेक्ट यहाँ पे आता हूँ कि टीडीएस डिडक्ट क्यों नहीं होता है। तो टीडीएस डिडक्ट क्यों नहीं होता? क्योंकि यहाँ पे एक सेक्शन होता है, सॉरी यहाँ पे एक ऑप्शन है कि D T double A agreement. ये जो एग्रीमेंट होता है वो अवॉइड करने के लिए होता है डबल टैक्सेशन। तो बेसिकली ये इंटर हुआ है between India and Singapore and और ये एग्रीमेंट क्या कहता है कि this income shall be taxed in the country in which enterprises is present. मतलब ये जो इनकम है वो उसी कंट्री में टैक्स्ड होगी जिस कंट्री में पर्सन है, मतलब जिस कंट्री से ये वीडियोस अपलोड हो रहे हैं या फिर जिस कंट्री में इनकम आ रही है। तो बेसिकली आपको इंडिया में इनकम आ रही है तो इंडिया में ही टैक्सेबल होगा, इसलिए कोई टीडीएस का ट्रीटमेंट नहीं होता है। नेक्स्ट बोले अप्लीकेबिलिटी ऑफ एडवांस टैक्स। तो एडवांस टैक्स कब अप्लीकेबल होता है आपको? जब आपकी टैक्स लाइबिलिटी दस हजार से ज्यादा होती है तो आपको एडवांस टैक्स पे करना होता है। तो बेसिकली जब फाइनेंशियल ईयर एंड होता है मार्च में, तो मार्च में आपको एक बार एसेस कर लेना चाहिए कि आपकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी आ रही है। अगर दस हजार से ऊपर जा रही है तो आपको एडवांस टैक्स जो है वो पे कर देना चाहिए। अगर आप एडवांस टैक्स पे नहीं करते हैं तो आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ सक जो इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, और वो इंटरेस्ट पे करना पड़ता है सेक्शन 243B एंड 243C में। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि टैक्स का ट्रीटमेंट क्या होता है और कौन-कौन से हेड्स में हम इस इनकम को शो कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप टैक्सेशन से अपडेटेड रह सकें। तो thank you for watching and all the best.